मूवी की स्टार्ट में हम कैलिफॉनिया नाम की एक यूनिवस्टी को देखते हैं जिसके रिसर्च लैब में एक रिसर्चर किसी प्रोजक्ट पर काम कर रही थी और इस रिसर्चर का नाम जोई था जोकी मूवी की मेन करेक्टर है। उसके टीम में तीन और लोग भी थी जोक इवा को बाकी सबसे इंट्रोड्यूस करवाती है। यहां पर जोई और उसका फ्रेंट फ्रैंक अपने प्रोजक्ट पर इवा से जो कि कैमरा असिस्टेंट होती है उससे रिकॉर्डिंग करवाते हैं और वो अपनी एक इन्वेंशन के बारे में बता रही होते हैं लगे सबसे बारे में बता रहने होती हैं पर एक रात जोई नाइट शिफ्ट में काम कर रही होती है तब इसका फ्रेंट वहां पर आकर उसे डरा देता है इसके बात वो दोनों बाते करने लगते हैं बातों ही बातों में जोई उसे बताते है कि इस प्रोजक्ट के खतम होते ही फ्रेंक और में शादी कर लेंगे और इस बात की वज़े से हम जोई की उस फ्रेंड को सैड और जैलस होते हुए देखते हैं क्योंकि वो भी जोई को लाई करता था फिर नेक्स डे वो अपनी रिसर्च की बारे में डिसकस कर रहे होते हैं जहां पर जोई का दूसरा फ्रेंड अपना आइडिया शेयर करता है और मसले का सिलोशन बताता है और उन्होंने डॉप पर जो एक्सपेरिमेंट किया था वो भी सकसेस्फुल हो जाता है जिसकी वज़े से वो लोग काफी खुश हो जाते हैं फिर रात में दिखाया जाता है कि जोई एक नाइट मेर देख रही है यानि एक बुरा खुआप जहां पर एक अपार्टमेंट में आग लगी हुई थी जिसकी वज़े से जोई डर जाती है और फोरण जाक जाती है तो फ्रैंक वहाँ पर आकर उसे पूछता है कि क्या तुम फिर से डर गई हो उस नाइट मेर से जिस पर जोई कहती है कि हाँ आज भी जिससे हमें ये पता चलता है कि जोई को एक नाइट मेर हर रात आया करता था असल में इसके बीचे भी एक रीजन थी इसके बाद फ्रैंक जोई को रिलेक्स करके वहां से चला जाता है फिर नेक्स डे वो लोग फिर से एक डॉक पर एक्सपेरिमेंट करते हैं जोके मरा हुआ था और वो अपने सीरं की जरीए इस डॉक को जिन्दा करना चाहते थे अब वो हर साइंटिस की तरह पहले अपना एक्सपेरिमेंट एक जानवर पर ही कर रहे थे और इस एक्सपेरिमेंट का सारा प्रोसेस इवा अपने कैमरा में रिकॉर्ड कर रही थी और अब उस डॉक की आँखी में ठीक हो गई थी अब डेफिनेटली ये उस सीरं का ही कमाल था जोई बताती है कि ये सीरं ना सिर्फ जिन्दा करता है बलके हील भी करता है एक्सपेरिमेंट की सकसेस्फुल होने की वज़र से वो लोग सेलिबरेशन करते हैं और काफी खुश भी थे फिर जोई और फ्रैंक उस डॉक को अपने साथ घर ले आते हैं लेकिन वो डॉक ना तो जिदा घुल मिल रहा था और उसका भी हैवियर भी काफी अजीब था और रात में जब जोई सो रही होती है तो वो डॉक उसके पास आता है और उसे घुटने लगता है फिर अगले दिन ईवा उस डॉक के साथ केलने की कोशिश करती है लेकिन वो तो कोई मुवमेंट ही नहीं कर रहा था एक जगा बढ़ा हुआ था तो इसलिए वो सब लोग उसका एमराई करते हैं जिससे उन्हें पता चलता है कि सिरम अभी तक उसके दिमाग में है यानि उस सिरम ने पूरे बाड़ी में फ्लो नहीं किया फिर रात के टाइ तरीके से उस पर भौकने लगता है जैसे किसी ने उसे पोजेस किया हो फिर जोई का वो फ्रेंड अपने बाकी पार्टनर से मिलता है और उन्हें वो सारी बात बता देता है लेकिन कोई भी उसकी बात का बिलीफ नहीं कर रहा था जोई उसे कहती है कि फजूल में और स्टे जाते हैं जहां पर फ्रेंक प्रोजक्ट के लीडर से मिलता है जहां पर प्रोजक्ट के लीडर फ्रेंक पर काफी घुसा करती है कि तुमने सिर्फ कॉमा के पेशंट का एक्सपेरिमेंट करने की परमेशन ली थी तो फिर ये सब कुछ किया है क्या चल रहा है ये तु किस तरह के अजीब हरकते कर रहे हों क्योंकि नेचर और गोड की कामों में इंटर्फेर करने से नुकसान ही होता है। लेकिन फ्रैंक उसे समझाने की काफी कोशिश करता है। कि देखें इन्वेंशन ऐसे ही होती हैं। और हम यह सब कुछ इंसानों की बलाई के लिए ही तो कर इदली है। और वो सारे की सारी रिसर्च भी। जिस पर फ्रैंक कहता है कि हम अपनी रिसर्च किसी को नहीं बेच सकते ऐसे। दूसरी तरफ उनके लैब पर भी चापा बढ़ जाता है। और तो और उनकी रिसर्च के लिए फंडिंग भी बंद कर दी गई थी। और सारा ड पानी फिर गया है। सब कुछ उनके हाथ से चला गया है। फिर नेक्स डे वो सब लोग डिसकेशन करने लगते हैं। जोई कहती है कि मेरा शक तो ईवा पर है कि इसी नहीं वो वीडियो लेक की होगी। फिर वो लोग डिसाइड करते हैं कि हम सीक्रिट लिए इस एक्सपेर कार्ड रखने में काम्याब हो गई थी क्योंकि वो सब की नजरों से बचकर वहां से निकल जो गई थी। इवा एंट्री कार्ड दिखा कर डॉक के साथ वहां पर चली जाती है। और वो बाकी लोगों को भी पिछले डोर के जरिए लैब में ले आती है। और अब वो अपन की तरह recording कर रही थी। और जोई भी पहले की तरह अलक्टिक शॉक देने के लिए में सुच को on करने लगती है। और जब वो में सुच को on करती है तो उस जिलरी की वजह से जो कि उसने पहन रखी थी lights off हो जाती है। जिसकी वजह से काफ़े बड़ा अलक्टिक शॉक जोई क इनने किसे पर भी इंसान पर इस तरह का experiment नहीं किया फ्रैक कहता है कि लेकिन मुझे पता है कि ये सिर्ण वर्क करता है और इसल्ये मैं जोई को दुबारा हासिल करना चाहता हूँ मैं उसे खोँ नहीं सकता और इसल्ये सब मांजाते हैं अब यहां पर फ्रैंक बिल्कुल उस डॉक की तरहां जोई में भी वो सिरम इंजक्ट करता है जबकि इवा उसे उलेक्रिक शॉक देती है जोई का फ्रैंड देखता है कि सेक्योर्टी गार्ड्स उनके लेब की तरफ आ रहे हैं इसलिए वो सब चुप जाते हैं और जब गार्ड वहां से जाता है तो सब बाहर आ जाते हैं और देखते हैं कि जोई स्ट्रेचर पर बैठी हुई है यानि वो दुबरा जिन्दा हो गई है और वो किसी बहुत से कम नहीं लग रही थी क्योंकि उसने वाइट कपडा लिया हुआ था फेस पर इसके बाद फ्रैंक जोई को जिन्दा देखकर बहुत कुई शचाता है इसके बाद वो जोई की भी MRI करते हैं जिससे उन्हीं पता चलता है कि जोई की भी cells चेंज हो रहे हैं इसलिए वो सब परिशान हो जाते हैं लेकिन फ्रैंक जोई को अपने साथ ले जाता है और जोई फ्रैंक को वो बाते बताती है जो उस वक्त फ्रैंक के डिमार्ग में चल रही थी और ये सब को सुनकर फ्रैंक डर कर वहाँ से भाग जाता है फिर जोई चीज़ां को भी अपने ब्रेन पावर से मूव करने लगती है यानि यहां पर हम ये देख पाते हैं कि उस सिरन की वज़े से जोई की ब्रेन पावर काफी बढ़ चुकी थी और वो दूर से ही लोगों का ब्रेन पढ़ सकती है उनकी बाते सुन सकती है और अचानक से उसकी उंगलियां भी नीली होने लगती है और जब वो मिरर में देखती है तो वो भी तोट जाता है और मिरर यहां पर उसकी दो रिफलक्शन दिखा रहा था फिर वोही डोग जोई के पास आकर उस पर बॉंकने लगता है और यहां पर जोई अपनी ब्रेन पावर को यूज़ करते हुए उस डोग को मार देती है इसके बाद वो डरते हुए फ्रैंक के पास आती है और उसे बताती है कि मैं पहले जैसे नहीं रही मैं चेंज हो गई हूँ मेरे साथ सब कुछ अजीब हो रहा है लोगों के ब्रेन में क्या चल रहा है वो क्या बोल रहे है मुझे सब कुछ पता चल रहा है और जब मैं मर गए थी तो काफी सालों से मैं एक जगा पर ही भसी रही जहां पर मुझे लोगों की चींखे सुनाई देती थी और मुझे लगता है वो हैल्थी फ्रैंक कहता है कि तुम सिर्फ कुछ मिनट के लिए ही मरी थी और ये एक स्टाइड इफेक्ट हो सकता है परेशान मत हो इसके बाद फ्रैंक जोई को नेन का इंजेक्शन लगा देता है और जब जोई सो रही थी तो इवा उसके पास आती है फ्रैंक उसे बताता है कि असल में ये जोई का नाइट मेर है जो से हमेशा तन करता था असल में जब जोई छोटी थी तो इसकी बिल्दिंग में आग लग गई थी जिसकी खयालों से आज तक जोई बाहर नहीं आ पाई जोई की ब्रेंड पावर काफी बढ़ चुकी है यानि वो ड्वेलप हो चुकी है और ऐसा उस डॉग के साथ भी हुआ था लेकिन अब क्योंकि वो जानवर था इसलिए हमें पता नहीं चल पाया कि आखिर उस डॉग के साथ चल क्या रहा है और जोई जब नेंसे जाकती है तो उसकी आँखें बिल्कुल ब्लैक हो गई थी इसके बाद जोई का वो फ्रेंड जोसे पसंद करता था उसे डोड़ने लगता है लेकिन जोई उसे नहीं मिलती लेकिन फिर थोड़ी दिर की बाद वो उसके पीचे से आ जाती है और यहां पर जोई उसके साथ अजीब हरक पैंकर दर्वासा बंद कर देती हैं और उसे बहुत ही बुरे तरीके से क्रुश करकी मार देती हैं और उसका सारा कुन बाहर निकलने लगता है और इसकी बात जोई जाकर दो़श आती है और जब सारे लोग वपिस वहां पर आते तो उन्हें एपना वो फ्रेंड नहीं मिल जोई उसे कहती है कि तुम बिल्गुल ठीक सोच रही हूं मैं इस दुनिया की नहीं हूं तो यह सुनकर इवा डर जाती है तब जोई का फ्रेंड उससे अपने उस फ्रेंड की बारे में पूछता है जिसे जोई मार चुकी थी तो उसमाइल करके कहती है कि कुछ नहीं किया मैं सब कुछ हवा में उनने लगता है और जोई सब कुछ उन लोगों की तरफ पैंक रही थी जिससे वो इंजर्ट हो जाते हैं तब यह देखकर इवा और फ्रेंक वहां से भाग जाते हैं और इसके बाद सारे डड़ बार्डिस भी दुबारा से जिन्दा होकर खड़ी हो जात है और जोई उसे कुछ दूर खड़ी होती है थोड़ी दिर के बाद जोई उसके पास आ जाती है और उसे पूछती है कि तुम यह इंजक्शन क्यूं लेकर आये हो तब उसे यकिन दिलाने के लिए फ्रेंक उस इंजक्शन को नीचे रख दीता है और उसे समझाने की है तो वो घुसे में आकर चिलाने लगती है और फ्रेंक को भी बहुत बुरे तरीके से मार डालती है और यहां पर जोई की अंदर का शेतान साफ साफ दिखाई दे रहा था और वो बाकी बचा सिरम भी सारा अपने दिमाग में इंजक्ट कर लेती है जिससे उसका दिमाग औ पिर इसके बाद इवा किसी तरह बच कर वहां से भाग जाती है इसके बाद वो दर्वाजा बंद कर देती है और वो देखती है कि वहां पर बच्पन वाली जोई खड़ी हुई है यह वही नाइट मेर था जो जोई को आता था और इवा भी पहले इसे देख चुकी थी यान पूरा फेस जल रहा था और काफे ड्राउना लग रहा था यहां पर इवा चोटी जोई को कहती है कि तुम्हारा कोई कसूर नहीं है तुम अभी बे कुछ लोगों को बचा सकती हो दर्वाजा खोल कर और चोटी जोई जब दर्वाजा खोलती है तो वो रियालिटी में आ ग होती है और सब बताती है कि मैंने ही जोई को मार दिया अपने हाथों से लेकिन वो देखती है कि जोई की डड़ बॉड़ी गाई भेवां से वो देखती है कि रेस्क्यू आफिसर कोई और नहीं बलकि जोई है इसके बाद जोई इवा को भी मार देती है इसके बाद हम देख चाहे जो युद्क घूँ तो ब में का जो से सकताmat।